So hi guys, this Vivek और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यार, देखेंगे Step By Step Process की आपको कैसे ये अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना है और कैसे आप यहाँ का प्रोसेस होने वाला है। साथ ही साथ बहुत ही डाउट्स है जो येस अपग्रेडेशन और नो अपग्रेडेशन का फॉर्म के रिगार्डिंग, उसका भी डाउट्स को क्लियर करने वाले हैं और देखने वाले हैं कैसे आपको अपलोड करना है, कैसे आपको पेमेंट्स वगैरह करना है और बहुत सारे डाउट्स आपको क्लियर होगा इस वीडियो में। तो जिसको ने मतलब इस वीडियो को देखना अच्छा से और आपको बहुत सारा डाउट्स क्लियर होगा wbjee के रिगार्डिंग, क्योंकि यार बहुत को प्रोसेस समझ नहीं आता है इसका। सो, अच्छा से देखो, क्योंकि मैं आपको स्क्रीन भी शेयर कर रहा हूँ अपने कंप्यूटर स्क्रीन का। सो, उसे देखो और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलना कि आपको ऐसे ही अपडेट्स टाइम टू टाइम पे मिलता ही रहे इस चैनल से। और आप जल्दी से इसे देखो अच्छा से और इसका हर एक प्रोसेस को ध्यान से समझना, बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि अगर कुछ गलती करोगे तो आप वापस इस काउंसलिंग में पार्ट नहीं ले पाओगे, तो इसीलिए हर एक प्रोसेस को आपको ध्यान से देखना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग शुरू करते हैं। हम लोग सबसे पहले लॉगिन करेंगे जाकर सीट अलॉटमेंट वाले राउंड वन में, मतलब आपको लॉगिन करना है अपने मीन्स अकाउंट में, जैसे कि आप लॉगिन करते हो नॉर्मली। सो लॉगिन जैसे कि आप करोगे उसके बाद आपको देखने को मिलेगा मतलब कि सीट अलॉटमेंट का टैब वहाँ पर, मतलब जैसे आप लॉगिन कर लोगे आपको सीट अलॉटमेंट का टैब देखने को मिलेगा न्यू करके, ठीक है। पहले वो ओपन नहीं हो रहा था बट अब वो ओपन हो रहा है, तो आप उसे ओपन कर लेना। ये Step By Step में प्रोसेस इसलिए बता दे रहा हूँ क्योंकि बहुत क्योंकि अभी प्रॉब्लम होता है कि भैया यही करना है कि कुछ और भी करना है ना, बहुत सारा प्रॉब्लम होता है, तो वो कुछ भी प्रॉब्लम ना बचे, मेरा साइड से हम क्लियर रहें, आप सबको कुछ भी डाउट्स ना रहें कि आपको काउंसलिंग में कुछ भी हैम्पर ना हो। सो, आपको साइन इन करना है एंड साइन इन करने के बाद आपको न्यू अलॉटमेंट लेटर जो है, means sorry means seat allotment result जो है उस टैब वो न्यू कर कर आ रहा होगा, वहाँ पर क्लिक करना है। सो, जैसे ही आप क्लिक करोगे आपको यहाँ पे बहुत सारे प्रोसेस दिखेंगे, इनकम्प्लीट कंप्लीटेड दिखेगा। तो सबसे पहले आपको भी सीट मीन्स सबका होगा सीट अलॉटमेंट रिजल्ट को व्यू करना पड़ेगा। तो आप जैसे व्यू करोगे उसमें आपको रोल नंबर वगैरह राउंड वन दिखाएगा और जो इंस्टीट्यूट से और जो रैंक से मिल रहा है वो दिखाएगा। उसके बाद पे सीट एक्सेप्टेंस फ़ी में क्लिक करना है, क्योंकि अगर जब तक आप फ़ी पेमेंट फाइव थाउजेंड का नहीं करोगे तब तक आपका अलॉटमेंट लेटर जनरेट नहीं होगा। आपको फ़ी पेमेंट ऑनलाइन करना है और आपको फिर बिल डेस्क पेमेंट में जाना है, मीन्स और फाइव थाउजेंड के लिए ऑनलाइन ही पे करना पड़ेगा। और यहाँ पे आपको क्यू आर कोड वगैरह नहीं मिल रहा होगा तो आपको कार्ड पेमेंट से करना पड़ेगा। यहाँ पे debit card, credit card, internet bankings वगैरह मिल सकते हैं, बट आपको क्यू आर कोड नहीं मिलेगा यूपीआई वाला। सो इस बात को देख लेना, ठीक है। बहुत सारे में आजकल क्यू आर आता है तो बट इसमें अभी क्यू आर का फैसिलिटी नहीं है, सो ध्यान देना। सो आप जैसे ही पेमेंट के लिए जाओगे आपका पेमेंट यहाँ पर अभी मांगा जा रहा है अप्रॉक्स फाइव थाउजेंड प्लस जीएसटी, ठीक है। सो ये कुछ कुछ लगभग आपका five thousand plus fifty nine means five thousand fifty nine का आपका मीन्स कटेगा अभी पहला बार में, मीन्स जो बैलेंस कटेगा। सो ये फी पेमेंट कर देने के बाद आपका जैसे सक्सेसफुल हो जाएगा, उसके बाद आपको फिर से मतलब आना है अपने मेन पेज में और वहाँ से आपको फिर डाउनलोड करने का मतलब अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड जनरेट करने का आपको मिल जाएगा ऑप्शन, ठीक है। जैसे ही आपको सारा कंप्लीट हो जाता है पेमेंट, वैसे ही आप यहाँ पे डाउनलोड कर पाओगे आपका अलॉटमेंट लेटर, जो कि पहले मीन्स ओपन नहीं हो रहा था।
जैसे ही इसको इसको डाउनलोड करना सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर ये नहीं करोगे तो आपका वहाँ पर जाना बेकार है काउंसलिंग के लिए। इस ये आपको बताएगा, यहाँ पे आप अलॉटमेंट लेटर में पढ़ भी सकते हो कि यहाँ पे लिख दिया गया है कि आपको एक पर्टिकुलर टाइम के अंदर, जो टाइम दिया गया है wbjee के द्वारा, उसके अंदर ही आपको इंस्टीट्यूट में रिपोर्ट करना है। जो भी आपका इंस्टीट्यूट है वहाँ पे जल्दी से रिपोर्ट करना है, क्योंकि अगर आप टाइम से रिपोर्ट नहीं करोगे तो ये आपका कैंडिडेचर कैंसिल हो जाएगा। इस इसको आपको लेकर जाना है अलॉटमेंट लेटर प्लस आपका जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं। अब डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या है वो आपको ऑलरेडी मैंने बता दिया है सारा, मीन्स आपको पीडीएफ जितना भी है डॉक्यूमेंट्स का आपको वेबसाइट में भी मिल जाएगा, आप देख सकते हो। इसमें टेन का ट्वेल्व का सारा डॉक्यूमेंट्स हो गया, डोमिसाइल हो गया, टीएफडब्ल्यू अगर है तो टीएफडब्ल्यू हो गया, and domicile and TFW and category, ये सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा। और बाकी सारे आपके एकेडमिक्स। अब प्लस अपना पासबुक और आईडी प्रूफ ले जाना मत भूलना, कहीं मेंशन नहीं है बट ले जाना क्योंकि लग सकता है। उसके बाद आपको इन यूनिक एलोकेशन आईडी भी दिख रहा होगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो उसके बिना आप वहाँ पर एंटर नहीं कर सकते। वो एक ओटीपी जैसा है, वहाँ पर जाकर आपको बताना पड़ेगा, है ना, कि आपका एलोकेशन आईडी क्या है, क्योंकि वहाँ पर वो इंटर करेंगे तभी आपका वो आईडी खुलेगा। तो वो अपना यूनिक एलोकेशन आईडी आपको कहीं नोट डाउन करके रख लो, क्योंकि उसके बिना आप काउंसलिंग आगे प्रोसेस नहीं कर पाओगे अपने इंस्टीट्यूट में जा करके। जिस किसी को भी डाउट है भैया जाना पड़ेगा क्या, एकदम जाना पड़ेगा। इंस्टीट्यूट में जाए बिना आपका कुछ नहीं होने वाला। अगर आपको अपना काउंसलिंग कैंसिल कराना है सो वही है कि आप कुछ मत करो, ठीक है, आपका कैंसिल हो जाएगा। लेकिन आपको अगर फ्रीज करना है, आपको अपग्रेड करना है, कुछ भी करने के लिए आपको इंस्टीट्यूट में जाना ही पड़ेगा। सब कुछ होने के बाद लॉग आउट कर लेंगे तो अपना काम हो गया। अब मैं यहाँ पे एक शो कर देता हूँ आपको येस अपग्रेडेशन नो अपग्रेडेशन का फॉर्म, ठीक है, क्योंकि बहुत कोई प्रॉब्लम है कि ये भैया क्या करना है, क्योंकि पहले क्या होता था कि हम लोग ऑनलाइन कर लेते थे, बट अब ये प्रोसेस थोड़ा सा ऑफलाइन वाला हो गया है ना, तो बहुत लोगों का अभी भी कन्फ्यूज़न रहता है। तो जल्दी से हम लोग वेबसाइट में चलेंगे और देखेंगे तुम्हारा येस अपग्रेडेशन का फॉर्म क्या है और नो अपग्रेडेशन का फॉर्म कहाँ पे है। तो आप जैसे ही wbjee में जाओगे मीन्स वेबसाइट पे, तो आपको वहाँ पे येस अपग्रेडेशन नो अपग्रेडेशन का फॉर्मेट दिख रहा होगा। आपको क्या करना है, वो दोनों को डाउनलोड करना है। अगर आपको अपग्रेड करना है मीन्स अपग्रेड करना है फर्दर, तो आपको जाना पड़ेगा येस अपग्रेडेशन के लिए, ठीक है, ठीक। और अगर आपको अपग्रेड नहीं करना है तो नो अपग्रेडेशन के लिए। तो अभी मैं येस अपग्रेडेशन का फॉर्म आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे डेट वगैरह सब आपको फिल करना पड़ेगा, नीचे में सिग्नेचर्स लगेंगे बहुत सारे, है ना, तब आपका ये मीन्स कंफर्म होगा। तो आप नीचे जैसे स्क्रॉल करोगे यहाँ पे तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे बहुत सारे स्टेटमेंट, आपको कुछ करना नहीं है, जस्ट आपको सिग्नेचर करना, अपना नाम, रोल नंबर और सब कुछ देना है। एंड ये वहाँ पे जाकर वेरीफाइड हो जाएगा, वहाँ पे सील वगैरह लग जाएगा इसमें और वो सबमिट हो जाएगा। और येस के लिए भी सेम है, नो के लिए भी सेम है। येस का फॉर्म वन है, नो का फॉर्म टू है। अगर नो करते हो तो आपका फ्रीज हो जाएगा, येस करोगे तो वो अपग्रेड हो जाएगा। अगर आपका राउंड वन में ही मीन्स फर्स्ट चॉइस मिला है तो बाय डिफ़ॉल्ट वो फ्रीज होगा ही होगा।
तो आई होप आपको सब समझ में आ गया होगा। तो कुछ भी डाउट होता है तो कमेंट करना। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ ऐसे ही अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखना गाइस, काउंसलिंग ध्यान से करो, ख्याल रखना, बाय।